पटना सिख बड़ी कबर मंत्री ललित यादव ने बीजेपी पर बोला हमला इनके राज में जंगल राज नहीं आदाया तंज कसा है बीजेपी पर ललित यादव ने ललित यादव आरजएडी कोटे से बिहार में मंत्री हैं उन्होंने काए कि सिये मितीश कुमार बीजेपी क्या करेंगा सफाया और ये जिम्मेवारी मुख्य मंत्री ने अब उठा लि हएं कि और अद्र कि बीघार में ड़सतों लोग फ्हेलाएं द्रसत कहां फ्हेला खुआ है सब को एक सबता दस दिनցकी ये सर्कार है है अभी क्या दोस्त फैल आईल billionaire म्ढल राज तो ये HU लोग तो जाने के कगारर पर है तो बोखलाहत में जो भी बोले उनकी अपनी बात है जो भी बोले लेकिन बोखलाहत में बेया कोई उस्तरह की क은ई इनको बोखलाहाथ है कोई चीज का और बोखलाहाथ अपना सरकार पर निकाल रहे हैं सब दिन तो सरकार में वही थे सरकार का इसमें सरकार को एकदम सुसासन का राज है और सुसासन का राज रहेगा देखिए मुख्मंत्री निटिश कुमार जी ये भाजपा को सफाया करने के लिए निकले हैं इननों को बुखलाहाथ में है और कुछ नहीं ह讲 इननों का इननों का साफ होना है चोबिस में भी और पचीस में भी इस तोनों में कि देखे बिहार में दासत तो लोग फैलाए हैं दासत कहां फैला हुआ है सब तो एक सब्दा दस दिन की ये सरकार है अभी क्या दसत फैलाएंगे अरे उनको जंगल राज उनको 15 साल 17 साल रहे उनको याद नहीं आता है अभी 15 दिन की सरकार उनको जंगल राज याद आती है कहां उजंगल राज में उत्थे हुए अभी मंगल राज होगा बीजेपी तो यह लोग तो जाने के कगार पर हैं तो बोखलाहाट में जो भी बोले उनकी अपनी बात है जो भी बोले लेकिन Bettyパr 달라 रहे हैं इनको बोखलाहाठ न की सब दिन तो सरकार में वही थेगा इसमें सरकार को एकदम सुसासन का राज है और सुसासन का राज रहेगा देखिए Just gugmantri Nos and Kumar jiya भाज़पकर को सफाया करने के लिए हैं इन लों को बुखलाहत में है और कुछ नहीं है बुखलाहत है इननों का साफ होना है चोवीस में भी और पचीस में भी दोनों में साफ होना है